बहुत सारी couple से question पूछते हैं कि माम क्या मैं अपनी wife का discharge ले सकता हूँ बहुत common fantasies रहती है squirting की, बहुत common fantasies रहती है oral sex into female वे जायना, या फिर clitoris stimulation, टंग के साथ करना बहुत सारी problems है, फिर male को लगता है कि मैं ले सकता हूँ इसकी वज़े से problem तो नहीं हो जाएगी, इससे मुझे STIA तो नहीं हो जाएगा इस वीडियो इस डारेक्ट टॉक अबाउट क्या male female को नीचे सक कर सकता है और क्या discharge ले सकता है, चैनल पर नए है तो subscribe करेंगे, चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले जानेंगे कि it's absolutely normal for those females जिनको अच्छे से जानते हैं और जिनकी medical conditions के बारे में आपको पता है, आपका committed partner है, आपकी wife है, जिनके STI status के बारे में आपको पता है तब ही आप उनको without any protection नीचे से सक कर सकते हैं या कम को ले सकते हैं लेकिन अगर आपको उनके sexual orientation के बारे में नहीं पता है, paid sex कर रहे है या पहली बार किसे से मिले हैं तो आपको dental dam का इस्तमाल बहुत जादा करना जरूरी है dental dam क्या है उसके लिए आप मेरी ये वीडियो को देख सकते हैं अच्छे से dental dam को यूज करके आप लोग कमिनिकेट करें, बात करें, कंसेंट लें और आप डेफिनिटल इसे कर सकते हैं दूसरी चीज का जो ध्यान रखना है वो है आपका oral hygiene males are very much required कि वो चेक करें कि उनके कहीं भी teeth में, gums में और कहीं पर भी cuts बग्यरा नहीं है क्योंकि इसकी वज़े से अगर आप dam का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो थोड़ा सा भी उनकी female का discharge अगर आपके blood के साथ लग गया, तो आपके STI होने के chances हो सकते हैं लेकिन अगर आप consensual partners हैं, एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं, marriage में हैं, तो there is not even 1% of chances about it बहुत जादा interest है female को नीचे से सक करने का, या कुछ और तो better यह है कि उनके वो time ज्याद रखें, जब वो अच्छा feel करती हैं और उनकी जो insecurities हैं, उसके बारे में definitely बात करें कैसे बात करनी हैं, मैं बहुत जल्दी वीडियो लेकर आउंगी ताकि आप उन्हें convince कर सकें तो क्या करना है, चानली के साथ जोड़े रहना है